Hey guys, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं हलकी अब हम सब इस बात पर agree कर सकते हैं कि हलकी हालत MCU में ऐसे हो गई है जैसे मेरी family gatherings पे मेरी होती है मतलब कि कोई value ही नहीं, हलक अब एक मजाग बनके रह गया है MCU के अंदर और ऐसा लगता है कि MCU को कोई idea ही नहीं है कि इस character के साथ करना क्या है अब fans, Edward Norton के हलक के तरफ point out करते हैं कि हमें ऐसा ही हलक चाहिए बट वो ये बाद भूल जाते हैं कि The Incubler Hulk मूवी भी काफी जादा flawed है और यही वज़ती Edward Norton के request होने की अल्दो मैं यहाँ पे fans के sentiment को समझता हूँ कि क्यों Indeed by Hulk उने पसंद है क्योंकि उसके अंदर वो monster Hulk उने देखने को मिला था लेकिन उसके बाद Avengers मूवी में भी Hulk को अच्छे से दिखाये गया था बट हम सब को क्या ही पता था कि यह आकरी बार था जब Hulk हमें इतने अच्छे से देख रहा है क्योंकि इसमें वो powerful तो था ही प्लस अपना लोहा भी मनवा चुका था और इसी बात का फाइदा उन लोगों ने उठाया और इसके बाद आगे जाके सिर्फ उसको पिटवाया Age of Ultor में Hulkbuster से वो मात खा गया Thor Ragnarok में Thor ने उसे दो दिया and Infinity War में तो पूछो ही मत Endgame में खिचरी Hulk को देखने के बाद से बची कुची उमीद शी Hulk की सीरीज थी और वहाँ पर भी हमें ऐसा Hulk देखने को मिला कि अब Hulk से उमीद ही नहीं रही है खैर मुझे मालूम है कि Universal के पास राइट्स ना होनी के वज़े से Marvel वाले सोलो प्रोजेक्ट्स नहीं देपाते Hulk को बट जिस भी प्रोजेक्ट में उसको दिखा रहे है कम से कम Avengers मुवी जितना अना सही कम से कम एक respected role तो दो ना कि कि किसी भी सीरीज के अंदर उसे bartender बना दो Care Rumors के According Universal के पास Hulk और निमॉर के सोलो राइट्स जून 2023 तक ही रहेंगे और उसके बास तो वो डिजनी के पास आ जाएगा मतलब कि हमें Hulk और निमॉर के सोलो प्रोजेक्ट्स दिखने को मिल सकते है And I think कि दिरे दिरे इसके उपर काम चल भी रहा है जिसके बारे में हमें उतना idea नहीं है Marvel दिरे दिरे करके World War Hulk के pieces को assemble कर रहा है जहां She Hulk में हमने Scar और She Hulk को दिखा दिया गया साथी Abomination का भी update दे दिया गया But to be honest, 10 साल बाद Shang-Chi में जब मैंने इसे दहारते वे देखा था तो मैंने सोचा था कि हमें Abomination vs Hulk का थोड़ा सा ग्लिप्स देखने को मिलेगा जो कि interesting हो लेकिन जो She Hulk में देखने को मिला वो थोड़ा सा disappointing था And I hope कि आगे जाकर हमें Abomination का असली रुप देखने को मिले So मेरी theory start होती है The Incredible Hulk से Incredible Hulk में Bruce Banner Hulk में तब बनता है जब वो Gamma Radiation से exposed होता है बट सिर्फ यही नहीं उसे hire किया होता है General Thaddeus Ross ने जो कि Captain America के Super Soldier Serum को recreate करने वाले project पर काम कर रहा होता है और जब Bruce का experiment fail हो जाता है तो एक बार फिर से General Ross उस पे लग जाते है जिसके बास एक experimental Super Soldier Serum बनवाते हैं जो कि Emil Bronski को दिया जाता है बट अगीन यह version भी perfect नहीं होता है बट उसी movie के अंदर हमें एक और character दिखाया जाता है जिसका नाब रहता है Samuel Stearns जिसके सर के उपर हलका blood गिरता है और यह उसको mutate कर देता है Now यह इसलिए important है क्योंकि यह बंदा actually made the leader नाम का villain है और यह nearly 15 साल बाद return होगा Captain America 4 में और movie के end में Captain Falkal इसे law के हवाले कर देगा जिसके बाद यह पहुँच जाएगा raft में Raft एक special jail है जोकि super powered individuals के लिए बनाया गया है जिसको हम लोगोंने civil war movie के अंदर देखा ही तो यहाँ पर वो directly अंदर आ जाते है जनरल Ross के अब मेरे हिसाब से जनरल Ross reader को यूज करके फिर से super soldier serum बनाने की कोशिश करेंगे अब हमें थोड़ा सा पीछे जाना होगा ताकि Hulk की कहानी के साथ थोड़ा सा caught up हो सके एंड गेम में हमने देखा कि Banner ने एक तरीका ढूंड निकाला था कि वो Hulk के साथ coexist करे जिसके result में हमें Professor Hulk या फिर स्मार्ट Hulk मिला लेकिन हमें She Hulk सीरीज के अंदर पता चलता है कि उसका हाथ ठीक नहीं हुआ था और उसने एक device बनाया था जिससे वो अपने human form में आ जाता है और मेरे ख्याल से जो ये human form में आता है तब ये इसकी Hulk की personality को दबा दिया जाता है और हमने She Hulk के अंदर ही जाना कि Bruce का हाथ तब ठीक हुआ जब उसे जैन का blood मिला मतलब कि वो mutator वाला मने वो जो She Hulk बन गई थी उस वाला बट हमने Hulk को कई बार regenerate करते वे देखा है मतलब कि खुद को heal करते वे देखा है तो वो अब ये क्यों नहीं कर पा रहा मेरे according जो ये bracelet यानि की gamma inhibitor device थी वो हल के personality को दबाने के लिए Bruce का blood में मौझूद गामा लेवल्स को इतना कम कर दे रही थी कि वो healing को अपना access नहीं कर पा रहा था और मैं इसमें इतना share क्यों तो भाई साब आपको याद होगा जब she hulk का pilot episode दिखाया गया था तो वहाँ पे हम देखते हैं कि hulk का blood gen के blood के साथ mix हो जाता है जिसके बाद से वो she hulk बनती है बट she hulk के blood में मौझूद गामा लेवल्स जादा है ऐसा क्यों अगर gen के blood में जो real hulk देखने को मिलता है मैं यहाँ पे real hulk इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर यहाँ पे banner professor hulk है वो smart hulk बन रहा होता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी लेकिन यहाँ पे शाय तक वो खुंखार वारा hulk बनने वाला होता है लेकिन banner उसको suppress कर देता है अब मेरे हिसाब स general Ross जो कि super soldier serum बनाने की चाहा रख रहते वो leader के मदद से ऐसा serum बनाना चाहेंगे और एक ऐसा machine बनाएंगे जिससे उस serum को enhance किया जा सके ऐसा इसलिए क्योंकि super soldier serum अगर successfully बन भी गया तो वो hulk को उससे नहीं पकड़ पाएंगे उनको उससे जादा चाहिए होगा इसलिए वो भी बनवाएंगे जिसके मदद से शाय तक general Ross रेड हल्क बनेंगे बट यहां मुझे लगता है कि Bruce उन्हें रोकने आएगा और रोकने के लिए वो machine को तोड़ना चाहेगा बट वो machine heavy levels of gamma radiation blast करेगी और उसके बाद से Bruce के अंदर के जो gamma levels है वो इतने बढ़ जाएंगे कि bracelet उसके वज़े से कई सारे नॉर्मन लोग भी हल्क में बदल सकते हैं ठीक वैसे ही जिसे अर्थ मैटिस्ट हीरोस के दू पार्टर एपिसोड के अंदर हुआ था जहां पे gamma radiation को इसी तरह से छोड़ दिया गया था और उसमें भी ये काम के पीछे लीडर था तो वैसा ही अधि थंडर बोल्स में थंडर बोल्स के टीम में दो सुपर सोलजर है तो वहां से उनके बलड को एक्स्ट्रैक्ट करवा कर सुपर सोलजर सिरम के उपर काम फेसे करवाया जा सकता है मुझे परसनेली लगता है कि रॉस ब्लीब के टाइम में डस्ट नहीं बना और वो अब रियल वर्ल्ड में काफी पावर होल्ड करता है वलेंटीना का कैरेक्टर डेफिनेटली रॉस के अंदर काम करती है और वही थंडर बोल्स को एकटक कर रही है और हमने उसे ब्लैक पैंथर मूवी के अंदर देखा भी कि उसकी तेवा किस हाइट पे थी अगर आप ध्यान दो तो जब भी रॉस कुछ करने जाता है उसके वज़े से हल्क को प्रॉब्लम होई जाता है इवन हल्क की जो जनम है वो भी रॉस से ही जुड़ी हुई है तो रॉस जब इतने कारे तिगड़म उगरम लगा रहा है तो ओविसली इसका इंपक्ट पड़ेगा जो कि यही होगा कि जो हल्क की परसनेलिटी इतने समय से अंदर में दबी हुई थी वो बहार आ जाएगी जिसको रोकने के लिए बाकी सारे हल्क करेक्टर लगेंगे यह जो हल्क आएगा यह अंस्टॉपिबल होगा और जो हम लोग वर्डवार हल्क और मौस्टर हल्क की बात कर रहे हैं उनको भी यह सरपास कर जाएगा ओविसली यह मूविस के अंदर दिखा रहे हैं तो वो वर्डवार हल्क जैसे बहुत बड़े फीट नहीं दिखाएंगे बट इतना तो है कि वो सब के नाक में दम कर सकता है वो एक ओसम सिनेरियो होगा जहाँ पे हमारा इंकेडिबर हल्क हल्क जैसे कैरेक्टर से लड़ेगा एक साथ जहाँ पे अपोजिट में स्कार, एबामिनेशन, शी, हल्क, रेड, हल्क ना जाने और कौन-कौन से हल्क हो सकते है लेकिन ये बस एक थियोरी है, एक मार्वल थियोरी मुझे मालूम है कि मैंने कई लूजेट छोड़े हैं बट ये वीडियो अपने थियोरी को descriptive form में समझाने के लिए बनाया गया था ताकि हमें ये बात समझ वे आए कि जरूरी नहीं कि हल्क हीरो के तौर पे ही वापस आए वो विलन के तौर पे भी return कर सकता है जो कि बाद में खुद को redeem कर लेगा Wanda को ये example पे ले लीजिए as a villain वो कितनी badass लग रही थी और ऐसे theories में इसने करना चाहते हैं तो चैनल को subscribe कर दिजेगा Thank you for watching this video, stay tuned